हाय, केम छो? मजा छो? चलो आ गया आपका अपना डॉक्टर डॉक्टर छो कालरा। और आज एक टॉपिक है ओमिक्रोन और डेल्टा में क्या फ़र्क है सर, दोनों के लक्षणों में क्या फ़र्क है, दोनों के ट्रीटमेंट में क्या फ़र्क है, यही बताऊंगा। और दोनों की सीवियरिटी तो पता है कि लोग बता ही रहे हैं, मैं भी बता चुका हूँ कि ओमिक्रोन ज़्यादा सीवियर नहीं होगा। आज दोनों में फ़र्क बताता हूँ, सिम्टम में दोनों के फ़र्क क्या है और ट्रीटमेंट में क्या फ़र्क होगा। देखो, ये सब बता रहे हैं कि ओमिक्रोन एक माइल्ड डिजीज़ है डेल्टा के मुकाबले। हम डेल्टा से कंपेयर करके बताएंगे हर चीज़ को। ओमिक्रोन एक माइल्ड डिजीज़ है डेल्टा के अगर कंपेयर करें तो। सिम्टम्स जो हैं वो जनरली कोल्ड वाले सिम्टम हैं, सारे टिपिकल कोल्ड के सिम्टम हैं, तो इसीलिए बहुत मुश्किल हो जाएगा कोल्ड से इसको अलग कर पाना। और सबसे बड़ा चैलेंज पता क्या होगा? चैलेंज होगा कि किसका टेस्ट कराएं किसका ना कराएं। तो मुझे लगता है कि जब ये वेव आ चुकी होगी उस समय हम ये मान के ही चलेंगे कि सारे ओमिक्रोन सारे कोविड के ही पेशेंट हैं जो भी कोल्ड करके आ रहे होंगे उस समय, आज से 10-15 दिन के बाद। मैं सच बता रहा हूँ, आप खुद देख लेना। तो फिर टेस्ट कराएं या ना कराएं ये तब डिसाइड किया जाएगा। <laughs> जो वैसे तो कराना चाहिए, क्योंकि अगर आप दूसरों को फैलाओगे तो इसलिए कराना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुछ पेशेंट तो सीरियस होंगे। मैं मानता हूँ कि ज़्यादा सीरियस नहीं होंगे, लेकिन अगर एक परसेंट जनता भी अफेक्टेड होती है पूरे इंडिया की, तो आप सोच लीजिए एक परसेंट कितना होता है, हॉस्पिटलाइजेशन के ऊपर कितना फ़र्क पड़ेगा, हॉस्पिटल पे ओवर बर्डन आ सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं है, भले ही डेथ कम क्यों ना हो, भले ही सीरियस क्यों ना हो। पहला माइल्ड डिजीज़ है, दूसरा loss of taste, loss of smell बहुत कम होता है, सिर्फ तेईस परसेंट में देखा गया, लॉस ऑफ टेस्ट दस परसेंट में देखा गया, लॉस ऑफ स्मेल। लेकिन तीसरा जो सबसे ज़रूरी है कि डेल्टा में पाँच दिन के बाद सिम्टम आते थे, यहाँ ओमिक्रोन में सिर्फ तीन दिन के अंदर सिम्टम आ जाते हैं, सिर्फ तीन दिन के अंदर। तो ये एक अलग है कि ओमिक्रोन बहुत तेज़ी से इन्फेक्ट करता है, भले ही वो माइल्ड डिजीज़ हो, लेकिन बहुत जल्दी आ जाता है। डेल्टा को टाइम लगता था, पाँच दिन लग जाते थे। इंक्यूबेशन पीरियड जो है डेल्टा का पाँच दिन है और ओमिक्रोन का तीन दिन है। अब आते हैं ट्रीटमेंट के ऊपर। देखो, ट्रीटमेंट ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन क्योंकि ओमिक्रोन में ज़्यादा ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी नहीं होती, तो इसलिए ये अब तक जितने पेशेंट हमने इंडिया में देखे हैं, ज़्यादातर पेशेंट में कुछ करना नहीं पड़ा। ज़्यादातर पेशेंट में कुछ खास अपने आप ही ठीक हो गए, और क्योंकि सेवेंटी परसेंट एसिम्टोमेटिक हैं, बाकी अपने आप ठीक हो जाते हैं। सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट या फीवर की दवाई दे दी, खांसी की दवाई दे दी, स्टीराइड की भी ज़रूरत बहुत कम पड़ रही है। लेकिन ये तय है कि अगर पेशेंट सीरियस होता है ओमिक्रोन से, तो फिर ट्रीटमेंट सेम ही है, चाहे वो डेल्टा का हो चाहे ओमिक्रोन का, दोनों का ट्रीटमेंट सेम है, ट्रीटमेंट में कोई फ़र्क नहीं है। अगर ओमिक्रोन में भी ऑक्सीजन की कमी होगी तो हमें वहाँ पे भी स्टीराइड देने पड़ेंगे। एक चीज़ और मैं बता दूँ आपको, भले ही ओमिक्रोन क्यों ना हो, अगर आपको नज़ला जुकाम बुखार हुआ है और आपने टेस्ट नहीं कराया कोविड का, और उस समय आज से हफ्ते दस दिन के बाद जब ओमिक्रोन फैल चुका होगा या पंद्रह दिन बाद, तो आप सबको एक ही काम करना है, जो मैं पहले भी बताता था कि आप सबको ऑक्सीजन ज़रूर चेक करनी है, अपनी भी और साथ वालों की भी, पूरे दस पंद्रह दिन तक। जी हाँ, ये काम ज़रूर करना होगा और रेस्ट करना होगा। दो चीज़ें ज़रूर करिएगा, एक रेस्ट, दूसरा ऑक्सीजन सेचुरेशन ज़रूर चेक करते रहिएगा पूरे घर का। अगर किसी एक को भी कोल्ड होता है तो भले ही कोल्ड भी क्यों ना हो, क्योंकि आपको पता ही नहीं चलेगा कि मुझे कोविड है या कोल्ड है अगर आप टेस्ट नहीं कराएंगे तो। और कई बार टेस्ट भी ऐसे आ जाते हैं कि रिपोर्ट नेगेटिव आ जाते हैं जबकि होता कोविड है। इस चक्कर में भी काफ़ी पेशेंट मारे गए जहाँ पे रिपोर्टों ने नेगेटिव दे दिया और पेशेंट का बाद में सी टी वी टी कराया तो पता चला इनको तो कोविड था, लेकिन तब तो बहुत देर हो गई। तो इसलिए आप लोगों से बोलूँगा कि आप लोग अपना ऑक्सीजन अपने घर वालों का सबका ज़रूर चेक करते रहेगा जिनको सिम्टम है या नहीं है, ठीक है। ये बात जिसको भी कोल्ड अगर होता है, और अगर आपके घर में कोविड डायग्नोस हो गया किसी एक बंदे को तो भी सबका ऑक्सीजन चेक करना है। तो ऑक्सीजन, फीवर, बीपी, ये सब चीज़ें आपको मशीनें आपके पास अब तो होगी होंगी, क्योंकि जब से कोविड हुआ तो हर घर में एक बीपी की मशीन भी होती है, हर घर में एक पल्स ऑक्सीमीटर भी होता है। नहीं है तो ले आइएगा, और क्योंकि लाइफ में आगे भी इनकी ज़रूरत पड़ेगी, ऐसा नहीं है कि अभी ज़रूरत है तो अभी तो मिल जाएगा। और मास्क ज़रूर अच्छा लगा के रखिएगा। ये जो कपड़े के मास्क आप क्लोथिंग वाले मास्क लगाते हैं इनका कोई यूज़ नहीं है। सर्जिकल मास्क तीन लेयर वाला वो लगा के रखिएगा, या अगर एन नाइन्टी फाइव ऐसे कहते हैं कि डॉक्टर्स के लिए है, स्टाफ के लिए, हेल्थ कर वर्कर के लिए, लेकिन अगर आप लगाते हैं तो हाँ उसको टाइट बांधिएगा। जो भी मास्क लें आप देख लें उसकी फिटिंग अच्छी हो। ये भी आज एक आर्टिकल है बहुत जो छाया हुआ है कि लोग इस तरह का मास्क लगाते हैं, और मेरे क्लिनिक पे भी आते हैं ना तो मास्क लगाए लगाना ना लगाना बराबर होता है, नाक के नीचे होता है, ढीला सा होता है, पता नहीं गिरा पड़ा जा रहा है, तो कोई फ़ायदा नहीं है। चलो ये था ट्रीटमेंट कि ओमिक्रोन और डेल्टा का ट्रीटमेंट ऑलमोस्ट सेम है, सिर्फ इतना ही फ़र्क है कि ओमिक्रोन माइल्ड डिजीज़ है, अपने आप ठीक हो जाती है, स्टीरॉयड की या एंटीवायरल की बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ रही। अभी नई एंटीवायरल मेडिसिन अभी आई नहीं है इंडिया में, उम्मीद है दो तीन हफ्ते में इंडिया में आ चुकी होंगी, ठीक है, चाहे वो मोनो पैरावीर हो या दूसरी हो, अभी इंडिया में आई नहीं है, लेकिन हाँ बहुत जल्द दो तीन हफ्ते के अंदर मुझे उम्मीद है कि आ चुकी होंगी। जैसे ही बाकी जगह पे आएंगी तो इंडिया में भी सबसे पहले आएंगी, चिंता मत करो आप, ठीक है। तो चलता हूँ और अपना ध्यान रखिएगा, अपने घर वालों का ध्यान रखिएगा, और थोड़ा सा कठिन समय है, थोड़ा सा अपने ऊपर कंट्रोल करने वाली बात है, सेल्फ कंट्रोल बहुत ज़्यादा चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग <laughs> जहाँ इतना झेला तो एक महीना और झेल लो यार, क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है। नहीं तो फिर ਵੱਡੇ लोग ਵੱਡੀ ਗੱਲਾਂ, खुले सांड की तरह घूमो, आप पता दिल्ली वाले हैं, ਸਾਨੂੰ ਕੀ फ़र्क ਪੈਂਦਾ। चलो बाय, और ज़िंदगी मिल के बिताएंगे, हाले दिल गा के सुनाएंगे। गा दूँ? <laughs> इतनी बात तो गा चुका हूँ। ज़िंदगी मिल के बिताएंगे, हाले दिल गा के सुनाएंगे, हम तो सात रंग हैं, ये जहां रंगी बनाएंगे। Who who.